तो हमने जो अभी देखा कि किस तरीके से ये जो लेफ्ट वाला साइड है, मेरे लेफ्ट वाला जो साइड है, इसमें मैं जो बातें लिख रहा हूँ, जैसे मैं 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 बोलता हूँ, मैं खाता हूँ, मैं जाता हूँ, मैं मिलता हूँ, मैं खेलता हूँ, मैं डांस करता हूँ, मैं आ, सोता हूँ, मैं जागता हूँ, मैं उठता हूँ, मैं बैठता हूँ। नो तो ये सारा मेरा एक पैटर्न तैयार हो रहा है। क्या पैटर्न तैयार हो रहा है दिमाग में? ये पैटर्न तैयार हो रहा है। ओके? और इस पैटर्न को मुझे क्या करना पड़ता है? ट्रांसलेट करना पड़ता है। आई ईट, अगर मैं खाता हूँ तो आई ईट, और अगर मैं ये कहता हूँ कि मेरे दिमाग में है कि मैं खेलता हूँ, तो मुझे पता है कि खेलने के लिए मुझे ईट नहीं use करना है, खेलने के लिए मुझे प्ले use करना है। तो मुझे आई के बाद क्या करना है, फौरन प्ले कर देना है। यहाँ तक हम बातें समझते हैं, बोलते हैं। आगे सबसे इंपॉर्टेंट बात है कि इसको हम लॉजिकल तौर पर कैसे देखते हैं। नो, लॉजिकल तौर पर इसे हम कैसे देखते हैं कि आई ईट, मैं खाता हूँ, मगर क्या खाता हूँ, तो ये अपनी अपनी बात आ जाएगी। मैं खेलता हूँ तो क्या खेलता हूँ, ये अपनी अपनी बात आ जाएगी। मैं उठता हूँ तो कब उठता हूँ, नो, मैं अगर छह बजे उठता हूँ तो जरूरी नहीं कि हर कोई छह बजे उठेगा, कोई सात बजे, कोई आठ बजे, कोई नौ बजे। जब मैं कहता हूँ कि मैं पढ़ाई करता हूँ तो कहाँ करता हूँ, कब करता हूँ, ये उसकी अपनी बात रहेगी। इसका मतलब ये जो लॉजिक वाली बात है, ये बात को जितना ज्यादा आप ट्रांसलेट करते जाओगे, अपने तरीके से समझते जाओगे, तो बातें आपके लिए बड़ी आसान हो जाएगी। और यहाँ पर आपको कंपेयर करना है कि मैं खाता हूँ एक बात है और मैंने खाया दूसरी बात है, मैं खेलता हूँ एक बात है और मैंने खेला ये दूसरी बात है, मैं जागता हूँ ये एक बात है, मैं जगा ये दूसरी बात है, मैं बोलता हूँ ये एक बात है, मैंने बोला ये दूसरी बात है। और इसी बात को हम क्या करते हैं, बड़े पैमाने पर, लार्ज स्केल पर ट्रांसलेट करते जाते हैं। उतने सारे वर्ब्स हम use कर लेते हैं, ओके, जो हमें पता है। और हमें हमारी जो एक्शंस होती है, जो रोजमर्रा की जिंदगी में हम जो करते हैं, हमारे दोस्त, हमारे घर के लोग, हमारी जान पहचान वाले जो एक्शंस करते हैं, उनको लेकर हम बात कर सकते हैं। और यही बात मैं आपको समझाना चाहूंगा कि चार वर्ब से सिर्फ वी वन जो हमने यहाँ पर use किया है, वी टू जो हमने यहाँ पर use किया है, वी थ्री जो अब हम नेक्स्ट वीडियो में use करेंगे, और वी फोर जो हम और नेक्स्ट वीडियो में use करेंगे। V one, V two, V three and V four, ये चार टाइप के वर्ब्स के साथ जो हम खेलते हैं लॉजिकली, लॉजिकली जो हम खेलते हैं, मैं पूरे बड़े से वीडियो में आपको ज़रूर बताने वाला हूँ सारी बातें। वो जो लॉजिकली जो हमारा खेलना होता है, वही बात हमें GRAMMAR की तरफ लेके जाती है। फिर हम बोलते हैं कि जब मैं कहता हूँ कि मैं खाता हूँ, मीन्स मैं आई ईट लिखता हूँ, तो ऑटोमेटिकली मेरा GRAMMAR हो जाता है सिंपल प्रेजेंट टेंस, क्योंकि मैंने पहले सब्जेक्ट लिया है और उसके बाद मैंने वर्ब का फर्स्ट फॉर्म लिया है। यही बात मैं जब ऐसे कहता हूँ कि आई एट, तो एट इसका पास्ट टेंस लेने की वजह से ये क्या हो गया, सब्जेक्ट प्लस वी टू हो गया, सब्जेक्ट प्लस वी टू हो गया, that is called simple past tense. अब मैं इसको कब use करता हूँ, बार बार जो मेरी आदतें हैं या मेरे दोस्तों की या घर वालों की जो आदतें हैं उनको बताने के लिए use करता हूँ। और सिंपल पास्ट टेंस अब से पहले मैंने जो कुछ किया है उसको बताने के लिए I use simple past tense, you know. So this is very simple, ये बहुत आसान है। ये अगर आप करके देखोगे तो ज़रूर आपको अंग्रेजी बड़ी आसान लगने लग जाएगी। अगर आपको हमारा ये चैनल अच्छा लगता है तो ज़रूर इसे लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब करना इसलिए मत भूलना ताकि नए वीडियो जो आएंगे उसका पहला नोटिफिकेशन आपको मिले और आप हमारे वीडियोस का आनंद ले सकें। Thank you very much, wish you all the best.